वेलकम तो फडल्विधिकमेच आज मैं आपको फिंगर मल्टिप्लिकेशन बाई नाइन करवाने जा रही हूँ जो सिंपल ट्रिट है इसमें आपको मल्टिप्लिकेशन आती है नहीं आती है टेबल आपको आता है नहीं आता है कोई फरutter नहीं परता हमारा यहां पर 1st tense यह tense digit है जो हमारे tense digit है वो हमें सबसे पहले लिख लिखा 46 का 2 लिखा 69 का 6 लिखा 37 का 3 56 का हमने 5 लिखा यह हमारा 1st step हो गया 2nd step हमें देखना है 2 और 6 के बीच में कितने numbers हैं 2 के बाद 3, 4, 5 means हमारे 3 number है 6 के बाद 7, 8 means हमारे 2 number है 3 के बाद 4, 5, 6 means 3 number है 5 के बाद 6 है तो 5 के बाद 6 means कोई लगाता number है कोई बीच में number नहीं है means 0 आ गया यह हमारे 2 first और यह second step हो गया then हमारा third step क्या होगा हमें अब यह last number देखना है बस जो number है वो हमें देखना है 6 है 6 के बाद में जहां से यह 2 digit number शुरू होता है means 10 जहां पर 10 आता है means इसके बाद 10 कितने numbers में आता है 6 के बाद 7, 8, 9, 10 means 4 9 के बाद सीधा 10 means 1 7 के बाद 8, 9, 10 means 3 5 के बाद 6, 7, 8, 9, 10 means 5 इसी तरीके से आपको अब यह वारा question अपने आप करना है 5 के बाद आपको अपने आपको अपको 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